So hello guys, welcome back to another video of study with me. So guys, सबसे पहले आप लोगों को बहुत बहुत congratulations because chandrayan 3 successfully land हो चुका है हमारा moon पर, जो कि काफ़ी टाइम से हम सब लोग इंतजार कर रहे थे। और we should be proud and we are proud Indians because India made the history, because India becomes the fourth country to successfully land on the moon. So guys, successfully soft landing हो चुकी है moon, moon पे हमारे chandrayan 3 की। तो बहुत बहुत दिल से शुक्रिया। तो इसके लिए सब कमेंट सेक्शन में लिख देना जय हिंद, ठीक है, और प्राउड टू बी इंडियन, ठीक है। सो गाइस, बात करने वाला है इस वीडियो में chandrayan 3 के बारे में। chandrayan 3 क्या काम करने वाला है moon पर, ठीक है, moon पे क्या क्या चीज़ें होने वाली है, क्या एक्सप्लोर होने वाला है, each and everything we are gonna discuss in this particular video. So friends, subscribe till now तो सब्सक्राइब the channel because ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाता रहता हूँ आप लोगों के लिए इस चैनल पे। सो गाइस, ध्यान से सुनिएगा each and everything. chandrayan 3, chandrayan 3 जैसे कि मैंने आपको बताया, इससे पहले तीन कंट्री सक्सेसफुली सॉफ्ट लैंडिंग कर चुकी थी moon पर, ठीक है। हमारा india आज 23 अगस्त 2023 को बिकम्स द फोर्थ कंट्री, ठीक है, जिसने सक्सेसफुली लैंड किया है moon पर। अब क्या लैंड करने का मकसद है, ठीक है, क्या लैंड करेगा, ठीक है, और सबसे पहली बात कि यहाँ पर ह्यूमंस करेंगे इस पर एक्सपेरिमेंट या फिर कोई मशीन करेगी। तो सबसे पहली बात इसमें chandrayan 3 से पहले हम बात कर लेते हैं chandrayan 1 और chandrayan 2 के बारे में, ठीक है। तो गाइस, 22 अक्टूबर 2008 को chandrayan 1 जो कि मिशन था moon के जाने के लिए india का, तो chandrayan 1 गया 22 अक्टूबर 2008 को। उस मिशन में पाया गया chandrayan 3 ने बताया कि moon पर पानी मौजूद है, ठीक है। तो मौ-, मौजूद पानी को डिस्कवर किया और एक्सप्लोर करने के लिए कई कई डिफरेंट कंट्रीज जब पता चला कि यार moon पर पानी है, ऐसा पता चला है, तो काफ़ी काफ़ी कंट्रीज, डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज ने कोशिश करी moon पर जाने की, ठीक है। तो लेकिन गाइस, लेकिन जब ये बात पता चली moon पर है, तो moon पे भी chandrayan 2 जाने का मिशन तैयार हुआ। लेकिन बात ये हुई कि chandrayan 2 अनफॉर्चुनेटली, अनफॉर्चुनेटली वो सक्सेसफुल नहीं हो पाया, जिसकी वजह से नहीं लैंड कर पाए हम moon पर। लेकिन बट उसमें क्या चीज़ें थी, क्या फीचर्स है, ध्यान सुनेगा। तो गाइस, जो लैंड करने वाला था chandrayan 3 का जो पार्ट था, जो लैंड करने वाले थे हमारे moon पर, उसका नाम था लैंडर, उसका नाम था हमारा विक्रम लैंडर, ठीक है। तो उस लैंडर का नाम जो लैंड करता moon पर, उसका नाम रखा जाता विक्रम। और जो उस लैंडर से हटके जो चारों तरफ moon के सरफेस पे टहलता, जो एक्सपेरिमेंट करता, जो लिटरली वहां पर जाके प्रैक्टिकल वर्क करता, उसका नाम था प्रज्ञान। तो प्रज्ञान और विक्रम, विक्रम लैंडर था और हमारा प्रज्ञान रोवर था, ठीक है। रोवर होता है जो चारों तरफ वहाँ पे moon पे सरफेस के चक्कर लगाएगा, जो देखेगा कि कहाँ कहाँ पे क्या काम है, सारी सॉइल वगैरह जितनी सारी चीज़ें डिस्कवर करनी थी वो प्रज्ञान को ही करनी थी। लेकिन हुआ chandrayan 2 में ऐसा हुआ कि वो अनफॉर्चुनेटली लैंड ही नहीं कर पाए, तो जिसकी वजह से हमारा जो मिशन था वो अनसक्सेसफुल हो गया। लेकिन कुछ कोशिशों के बाद, काफ़ी उम्मीदों के बाद और काफ़ी दुआओं के बाद हम सब इंडियंस की 14 जुलाई 2023 को हमारा chandrayan 3 लॉन्च हुआ india से chandrayan की तरफ, चंद्र की तरफ, ठीक है। तो चांद की तरफ india से लॉन्च किया गया चौदह जुलाई, 14 जुलाई 2023 को, जिसका डिस्टेंस अर्थ से moon तक है 4 लाख किलोमीटर अप्रॉक्सीमेटली। तो उसको पूरा करने के लिए 14 जुलाई से लेके आज हुए 23 अगस्त अप्रॉक्सीमेटली मोर देन 30 डेज लगे। और पहुंचने के बाद आप लोगों को, हम सबको प्राउड फील कराया हमारे बहुत ही प्यारे से इंस्टीट्यूट ऑर्गेनाइजेशन हमारा इसरो। तो इसरो को बहुत बहुत थैंक यू बोल देंगे हम एज अ इंडियन, ठीक है, क्योंकि इतना प्राउड फील करा, India made the history for this. So guys chandrayan 3 बहुत ही ब्यूटीफुल मिशन है। अब क्या होने वाला है chandrayan 3 में? सो गाइस देखिए south pole of the moon जो है उस पर डिस्कवरी होने वाली है कि यार moon है, सारी एक्सपेरिमेंट होगा, वर्क एक्सपेरिमेंट। तो ऐसा कहा गया है कि सिर्फ और सिर्फ एक लूनर डे रहेगा, chandrayan लूनर डे रहेगा पूरा डिस्कवरी करने के लिए, पूरा एक्सपेरिमेंट करने के लिए, प्रैक्टिकल वर्क करने के लिए, ठीक है, साइंटिफिक रिसर्च करने के लिए। तो वन लूनर डे अर्थ का लूनर अर्थ के डे से अलग है। One lunar day is equal to approximately 29 days of earth. तो एक महीने कह सकते हैं, तो एक महीना है हमारे रोवर के पास, लेकिन वो भी पूरा एक महीने नहीं कह सकते। क्यों? क्योंकि वहाँ का टेम्परेचर इतना हाई होता है कि रात में it is impossible to work, uh, with that environment. तो ऐसा कहा गया है इसरो ने कि अप्रॉक्सीमेटली 14 से 15 दिन अपने पास हैं वर्क करने के लिए रोवर के पास। So guys India becomes fourth country, ठीक है। तो बहुत अच्छा लगा, बहुत काफ़ी प्राउड फील हुआ और आई थिंक सबको होना चाहिए। सो गाइज ये सब इन्फॉर्मेशन थी आप लोगों के chandrayan 3 के बारे में, और जो अपडेट्स आते रहेंगे बताते रहेंगे। तो अभी तो फिलहाल यही अपडेट है कि हमारा chandrayan 3 आप लोगों की हम सबकी दुआओं से पहुंच चुका है moon पर successfully, and we are very proud to be Indian. And काफ़ी इसरो ने काफ़ी मेहनत करी, हम सबकी दुआएं थी और इसरो की मेहनत और प्लस हमारे एस्ट्रोनॉट्स की, साइंटिस्ट की, तो सबको दिल से शुक्रिया एंड बहुत अच्छा लगा। सो गाइज आप लोगों को वीडियो पसंद है तो लाइक कर देना, और हाँ सक्सेसफुली लैंड चुका है, लाइक कर देना वीडियो को, कमेंट कर देना जय हिंद, ठीक है। तो गाइज जय हिंद कमेंट करना, और दिल से आप सब लोगों को फिर से थैंक यू सो मच, जिस जिसने दुआ करी है, जिस जिसने मेहनत करी है, ईच एंड एवरी वन जो जो इन्वॉल्व था इस पूरे chandrayan 3 के मिशन में। क्योंकि chandrayan 2 के फेल होने के बाद chandrayan 3 को इतना ऊपर ऊंचाइयों तक ले जाना एंड सक्सेसफुली लैंड होना, इट्स लाइक अ ये dream come true for our Indian India, ठीक है। So guys if you like the video hit the like button, subscribe the channel and last you know very well guys, share as much as you can. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में मस्त तरीके से, गजब तरीके से पढ़ते रहो आप लोग गाइस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टाटा बाय, सी यू लेटर। हाँ जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टाटा बाय।